यंदूस्तान के इतिहास में तीन फाउंडेशनल आईडियाज है मोधी जी ने अगे भाब्रशन में एक दिन कहा कि हिंदूस्तान में किसी पराखरमन नहीं दिया उसका कारण है क्योंकि यह देश अहिंसा का देश है यह देश डर का देश नहीं तो हमारे सारे के सारे महापुर्षों ने अहिंसा की बात की, डर मिटाने की बात की, डरो मत, डराव मत, और दूसरी तरफ शिवजी कहते हैं, डरो मत, डराव मत, अभेमुत्रा दिखाते हैं, अहिंसा की बात करते हैं, त्रिशूल को जमीन में गार देते हैं, और जो लोग अ नमस्कारा नानु सप्न अमनाना सेड़्धी दारे कड़िदा इई हत्तु वर्षिगळली व्यवस्तितवागी सव्मिधान द मेले भारत द कल्पनिय मेले लक्षांतर जनर मेले यारो बीजेपी या कल्पनिय अन्ना विरोधा माड़ुद्रो अवर मेले दाड़ी माड़लागिदे यारो सम्वीधान द मेले दाड़ी विरोधिसदरो अवरा मेले नमली बहुतेइकर मेले वयक्तिका दाड़ी नड़ देदे नम केलवु नायकरो जेईली नली दारे नम ओर्वा नायकनननननना इत्तिचिके बिडगडे माड़लागिदे इन्नोबरू इगलू कूडा जैली नल्लीने इदार जनरन्ना जैली नल्ली हाक लागिदे नन मेले भारत सर्कारद आदेशिद मेरेगे दाली माड़ लागिदे पट्टु बिडदे माध्यमगल मूलका 24 बार 7 प्रती दिनानू निंदने दालीना माड़ लागिदे आडली तारूड बीजेपी नड़िसिदा क्रमगल बग्य वाग्दाली नड़सिदार मुंद्वरिदू मात्नाडि दावरू तम्मन्ना तावू हिंदुगलू अंता करत्कोल्ळोरू हगलीरूलू द्वेश्या मत्तु हिम्साचारदलेने निरत्रा गिर्तारे अंता आडली तारूड बीजेपी विरुद्धा वाग्दाली नड़सिदू नरेंद्र मोधियोरू सम्पूर्ण हिंदू समाज्याला बीजेपी पूर्ण हिंदू समाज्याल्ला, RSS पूर्ण हिंदू समाज्याल्लांता, सदन दल्ली राहुल गांदियवरू अब्बरिसुदरू हिंदू दर्मा एन हेड़ुत्ते, आदरे, बीजेपी एन पार्टतायदै, बीजेपी विचार येनु, अदर निलुवेनु, हिंदू दर्मवन्ना, बीजेपी हेगे बलस्कोल्तायदै, हीगे यल्लानों सेर्दन्ते, हलवारू विचारगल बग्गे राहुल गांदियवरू सदन दल्ली 118 आगी प्रत्योंदू विचारगल बग्गे बिच्चिती दारै, राहुल गांदियवर, संपूर्ण भाषन वन्ना, इई वीडियो दल्ली कनडा सब्टाइटल मूलका नीड लागिदे, प्रत्योब्बरू तप्पदे नोडी जै समधान, इसकी हमने रक्षा की है, देश ने मिलकर समधान की रक्षा की है, और अच्छा लग रहा है अब, कि हर दो-तीन मिनट, बीजेपी के लोग समधान, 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 कह रहे हैं का प्रत क siento kतिता है त्थैजिक के लिएदी आवि witness on them. राप्सका भीराथए सन्स फ्यर्या के लिए ख्यर्याब छिवी ठाय कर लो कि उर्याथ सब्यार गैनने देश्यादू legitimately प्लिए öffentlich धानि दानि ! डे न देक लिए कि निγरी Ama NJack aplodate C acreshouses और अभा उलभें कि आतनि. यह कर द कि द द लो विए भाप रूटा है अपर तो there was a there was a systematic full scale assault on the idea of India, on the constitution and also on मिलियन और भी वीडिस अबियू को रिजिसित अपर गाउनी कि अधिए खिया फ्चारब तर डिजिस एविए पर झांधिए ऑप्ता प्राब जीसिए अधिए, जीसित आतकिए अधिए अधिए, य नवर नव लिदर्टों अधिए, जू जा विद्या प्ताया। And not only the opposition, but anybody who resisted the idea of concentration of power, of concentration of wealth, of aggression on the poor, of aggression on Dalits, minorities, tribals, was crushed. violently crushed. People were put in jail. People were threatened. And I myself was attacked. I myself was attacked by order of the government of India, by order obviously of the Prime Minister of India, 20 plus cases. Two-year jail sentence. My house taken away, no problem. Relentless attack in the media, 24-7, every single day, abuse, attack, abuse, attack. And then the most enjoyable and beautiful part of it, 55 hours of interrogation by the ED. No, which I really enjoyed. Because by the end of the interrogation, the officer, off camera, he switched off the camera. And then he asked me, Rahul Ji, you've been sitting here 55 hours. Aap paththar jaise ho, aap hilte kyuni hai ho? Mujhse zawal pouchhah usai. Toh jab aisa akraman hota hai, when there's an attack like this on you, you obviously need refuge. You need a place. Or you need ideas that defend you. So today I want to start my speech by telling my friends in the BJP and the RSS about the ideas that we used, the entire opposition used, to defend the idea of India. Where these ideas come from and how they gave us the strength, all of us, anybody who opposed the regime, how they gave us the strength to fearlessly take any onslaught that was placed before us. So I'd like to start by showing an image of our refuge. Okay? Sir, Shriv Ji ki photo nahi dikha sakte sir? Ek minute baane sadashya. Sir, Shriv Ji ki photo manna hai sir? Ek minute, ek minute. Ek minute. Sir manna hai toh, rakhde ta hou sir? No, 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 ek minute, ek minute, please. Aap ne sawaal uthaaya? Aap ke maan nae sadashya gun 353 ka niyam bata rheyte, 352 ka niyam bata rheyte, no, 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 please, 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 no. Aap ne ka is niyam prakriya se sadhan chalna chayyeh, niyam prakriya mein kooi bhi play card, kooi bhi chindhi ko sadhan mein nahi dhikha ya jaa saakta. Aap ne ka niyam se? Aisa niya. Maik dee jay sir. Sir, kya is house mein Shriv Ji ki photo dhikhaana manna hai? Maanye sadashya. Aap bas yeh bata dijijiyeh. Maanye sadashya guna. Sir, manna hai ya nai? Gooi bhi chitra ko dhikhaanee ke Toh Shriv Ji ka chitra is sadhan Is house mein dhikhaana manna hai? Yahaan peh dousari chizaheo ki chitra dhikhae jaa saktetä hain. Maagar Shriv Ji ka chitra nahi dhikhae jaa saktetä. Agar Magar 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 Chitra nahi dhikhaane dee reho. Iske baad merah paas aur chitra hai. Maan sab dikhhaana chaatha tha. Speaker sir, Yeh chitra Pura hindustan ke dil mein hai. Pura hindustan is chitra ko janta hai, samajta hai. Everybody knows this Image. Speaker sir, Why I got this image Is because there are certain ideas in this image That we defend. That the opposition defends. The first idea in the image that we defend Is the idea Of confronting our fear. Of never being scared. That idea is represented In this image which you are not allowing me to show By a snake That is placed right near the neck Of Shiv Ji. The idea behind that Is never be scared of anything that you face. In fact In fact Shiv Ji Places death One inch from his neck. And that is the spirit With which we fought When we were in the opposition. From this idea Of resisting We are still in the opposition. I know. I know that. And I am happy and proud to be in the opposition. Because for us For us There is more than power. There is truth For you There is only power That is the only place you want to be For us there is truth And this Is a symbol of truth So when Shiv Ji places the snake Near his neck What he is saying is I will accept the truth And I will not back down From the truth And that is what we have said After that A new idea Emerges And of course I cannot show Shiv Ji's picture But all of you know it Behind the left shoulder Of Shiv Ji Is the Trishul Now I would like you to understand That there is a reason That the Trishul A weapon Has been placed Behind the left shoulder The Trishul Is not a symbol Of violence It is a symbol Of non-violence And that is why It is placed in a place Where Shiva Cannot reach it With his right hand If it was a symbol Of violence It would have been held In his right hand Like this It is a symbol Of non-violence That is why It is placed behind His left shoulder When we fought the BJP We were not violent When we defended the truth There was not An ounce Of violence in us Now There is a third idea And a very powerful idea That emerges From the idea Of truth Courage And non-violence And that idea Of course It is a symbol That many of you hate But that idea Is the Abhay Mudra The symbol of the Congress Party Which As you can see Is also in this image And Jay Mahadev And And what that Rajanath Singh Ji Is looking very surprised And what that What that Abhay Mudra shows It is a It is the next step Of the evolution Of the idea Of facing the truth Fearlessness And Ahinsa Satya and Ahinsa As Mahatma Gandhi Used to say And the Abhay Mudra Is the idea That it is not Good enough To just Keep this Internal It is not good enough To not be scared It is not good enough To use non-violence It is also important That you make others Not scared That you help others Become fearless That you help others Become non-violence So in a sense The Abhay Mudra Is a projection From Shivji To the rest Of the world About these two ideas Of course These two ideas Were used By us All of us When we fought The British And they were Put forth By Mahatma Gandhi The Prime Minister Of course Who has a direct Connection with God Has a Has a direct Speaks directly To God Yes The Paramatma Speaks to Modiji's Atma directly Unlike Unlike With all humans We are all Biological We are born We die But the Prime Minister Is a non-biological Being And the Prime Minister Says Gandhi Is dead And Gandhi Was revived By a movie Can you Can you Understand The ignorance That Gandhi Is dead And a movie Revive The father Of the nation No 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 Gandhi Is not dead Gandhi Is alive Now Another Another Very interesting Thing I noticed It That Is not Your Problem That Is not Your Problem It Is not An Of Your Business And there's Another thing I noticed That it is not Just one Religion That talks About Courage In fact All our Religions Talk about Courage So Here Is the Religion Of Islam I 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 में दिखाऊंगे सर कYसे करऊं मैं समझाना चाहता हूं को समझानी पा रहा हए आपट सब चुनकर आथे बीजा है मजा नहीं आ रहा है जनता ने सब चुनकर वेजा आप ड्रेस करें सांग्रेस पार्टी निए शिवुटो दिखा दी है घूसा होगे तो इसलाम में भी कहा गया है और मैं पढ़ता हूं एड्रे सिदर करें एड्रे सिदर करें माने सिदर करें इसलाम में भी लिखा गया है कुरान में the prophet peace be upon him said he, God said, have no fear I am with you, hearing and seen मतलब इसलाम में भी कहा गया है कि डड़ना नहीं है और जब इसलाम में दूआ मांगी जाती है तो दोनों हाथ से, दाएं हाथ से अभे मुद्रा दिफाई देता है उसके बाद गुरु नानग जी के ओर चलते हैं गुरु जी का खाल्सा जिस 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 धर्म पर आप हर रोज आक्रमन करते हो गुरु नानग जी जो प्लीच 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 हम इनको इस तरीके से पूचते हैं आप इस तरीके से टेबिल पर मत रहो आप रहो सर कहां रखो नहां रख दूँ सर आप नहां रख देता हूं सर सर गुरु नानग जी कि चित्र में भी आपको अभे मुद्रा दिखाई देगा गुरू नानक जी भी कहते हैं कि दरों मत दराओं मत और पंजाब से गुरू नानक जी मिद्दा तक गए थाइलेंड तक गए अफगानिस्तान गए स्री लंका गए किसी से हिंसा नहीं की अहिंसा की बात की सत्के की बात की और किसी को उन्होंने अपनी जिन्दगी में नहीं दराए उसके बाद जीजस क्राइस की इमिज देखिए उसमें भी आपको अभे मुद्रा दिखाई देगा जीजस क्राइस की इमिज में भी अभे मुद्रा दरो मत दराओ मत और जीजस क्राइस ने कहा कि अगर आपको कोई ठपड मारता है तो दूसरा गाल दिखा देगा उसके बाद बुद्ध भगवान अभे मुद्रा दरो मत दराओ मत अहिंसा मतलब और अंत में महवी दरो मत दराओ मत अभे मुद्रा मतलब हिंदुस्तान के इतिहास में तीन फांडेशनल आइडियाज है मोदी जी ने अपने भाचन में एक दिन कहा कि हिंदुस्तान ने किसी पर आक्रमन नहीं किया उसका कारण है क्योंकि ये देश अहिंसा का देश है ये देश डर का देश नहीं है तो हमारे सारे के सारे महापुर्शों ने अहिंसा की बात की डर मिटाने की बात की डरो मत डराऊ मत डरो मत और दूसरी तरफ शिवजी कहते हैं डरो मत डराऊ मत अभे मुद्रा दिखाते हैं अहिंसा की बात करते हैं तरिशूल को जमी में गार देते हैं और जो लोग अपने आपको हिंदू कहते हैं वो 24 गंटा हिंसा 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 नफरत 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 असरत्य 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 आप हिंदू हो ही नहीं आप जब दी भापिक्षर शिवाग एंगों मैं साफ लिखता है स्दॉप भाप नहीं हटना चाहिए सदॉप नहीं धरना चाहिए अहिंसा हमारा प्रतीक है एंडे मुद्रा इसे कीजिए, एंडे मुद्रा आप बात समझें ये इस लिए चिला रहे हैं कि तीर जाके दिल में लगा है इसलिए ये चिला रहे हैं लेको चुप हो गए मानियस आप प्रतिपश के नेता हैं किसी की भावनाओं को टेस्ट नी पहुचे ये जो ये विशय बहुत गंबीर है पूरे हिंदू समाज को पुंशक कहना ये गंबीर विशय है बीजेपी को आप दो नाई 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 नरेंद्र मोधी जी पूरा हिंदू समाज नाई है बीजेपी पूरा हिंदू समाज नाई है आरेसेस पूरा हिंदू समाज नाई है मत्तष्टू विश्वेशा वीडियोगलन्नो नोडलू मत्तू होसा वीडियोगल बग्ये थिर्यलू इदिन डॉट कॉम यूटूब चानल सब्सक्रेब माड़ी मत्तू बेल आइकाल क्लिक माड़ी